नुश्कार मित्रो, एटीव लाव इविज में आपका हारदिक स्वागत है, अभी आप देख रहे हैं अनार की पैकिंग, दस्दिक से आप देख पा रहे होंगे, ये भाई जो अनार की अलग-लग ग्रेडिंग कर रहे हैं, जिसमें अनार 20 दाना, 10 दाना, 12 दाना, और वेट क इसाब से भी 100 ग्राम, 200 ग्राम, 300 ग्राम की अलग-लग ग्रेडिंग हो रहे हैं, एक भाई ये देखिए वापिस इसको वजन करते हैं, कुछ अनार बाहर निकालके अंदर कत्रून डालते हैं, जिससे की अनार खराबने हो पाए, ये कार्टून में अनार पैकिंग होने के ब दाल रहे हैं, वापिस अनार डाल रहे हैं, उसके उपर कत्रून डालेंगे, और फिर अनार डालके उपर अकवार से पैकिंग करेंगे, ये भाई देख पा रहे हैं, आप उपर टैप लगा कर कार्टून को पूरी तरह से फैक कर रहे हैं, इस तरह से ये अनार की अलग-अल ग्रेडिंग होती हैं यह वही जो कर रहे हैं आप देख पा रहे हैं अलग से चार से पास कार्टून पड़े हैं उनमें उच्छ कॉलेटी की अनार उससे नीमन की अनार रखते हैं वहीं उनमें से जो फटी कटी अनार हैं वो अलग रखते हैं 100 ग्राम से अगर हैं कम तो उसको अगर ज़्यादा दूर्शटा लगा हुआ है या खराब है और कोई दूसरा रोगोगरा लगा हुआ है तो उस अनार को बार कर देते हैं और अलग-लग ग्रेड बनाकर इन कार्टून में अनार को पैक किया जाता है हम आपको समय समय पर अनार के बारे में जानकारी देते आ रहे हैं वहीं इसी करम में आपको बता दें कि जीवणा के प्रफ्रेक्ट अनार मंडी में शोमवार को अनार की निलामी होगी रवीवार को मंडी बंध होने के बाद अभी रवीवार साम को ट्रेक्टरों की आवक शुरू हो गई थी जिन सभी ट्रेक्टरों की निलामी शोमवार सवेरे शुरू होगी शोमवार का भाव कल ही पता लग पाएगा हम आपको शोमवार का जो ताजा भाव होगा वो अगले वीडियो में जुरूर बताएंगे इसको देखने के लिए हमारे शैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक शैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब करें जो हम आपको किसानों समंदित कई जानकारियां देंगे वह अपने सेत्र की ताजा खबरों से भी आपको अपडेट करेंगे धन्यवाद करेंगे जानकारियां करेंगे